कृष्ण ने कहा है, जैसे धुएँ से अग्नि ढक जाती है, ऐसे ही काम से ज्ञान ढक जाता है। जैसे बीज अपनी खोल से ढका होता है, ऐसे ही मनुष्य की चेतना उसकी वासना से ढकी होती है। जैसे गर्भ झिल्ली में बंद और ढका होता है, ऐसे ही मनुष्य की आत्मा उसकी कामना से ढकी होती है। इस सूत्र को ठीक से समझ लेना उपयोगी है। पहले तो यह समझ लेना जरूरी है कि ज्ञान स्वभाव है मौजूद, अभी है और यही है। ज्ञान कोई उपलब्धि नहीं, कोई अचीवमेंट नहीं। ज्ञान कोई ऐसी बात नहीं है जो आज हमारे पास नहीं है और कल हम पा लेंगे, क्योंकि अध्यात्म मानता है कि जो हमारे पास नहीं है उसे हम कभी नहीं पा सकेंगे। अध्यात्म की समझ है कि जो हमारे पास है हम केवल उसे ही पा सकते हैं। यह बड़ी उल्टी बात मालूम पड़ती है, जो हमारे पास है उसे ही हम केवल पा सकते हैं और जो हमारे पास नहीं है हम उसे कभी नहीं पा सकते। इसे ऐसा कहें कि जो हम हैं अंततः वही हमें मिलता है और जो हम नहीं हैं हमारे लाख उपाय दौड़ धूप हमें वहाँ नहीं पहुँचाते। वह नहीं उपलब्ध होता जो हम नहीं हैं। बुद्ध को जिस दिन ज्ञान प्राप्त हुआ, लोग उनके पास आए और उन्होंने पूछा, आपको क्या मिला? तो बुद्ध ने कहा, यह मत पूछो, यह पूछो कि मैंने क्या खोया। वे लोग हैरान हुए। उन्होंने कहा, इतनी तपस्या, इतनी साधना, इतनी खोज क्या खोने के लिए करते थे या पाने के लिए? बुद्ध ने कहा, कोशिश तो पाने के लिए की थी, लेकिन अब जब पाया तो कहता हूँ कि सिर्फ खोया, पाया कुछ भी नहीं। उन्होंने कहा, हमें ठीक से समझाएं। तो बुद्ध ने कहा, वही पाया जो मुझे मिला ही हुआ था और सिर्फ वही खोया जो मेरे पास था ही नहीं, लेकिन मुझे मालूम पड़ता था कि मेरे पास है। जो नहीं था उसे खो दिया और जो था उसे पा लिया। जैसे धुएँ में आग ढकी हो तो आग पाना नहीं होती, केवल धुएँ अलग हो जाए तो आग प्रकट हो जाती है। जैसे सूरज बदलियों में ढका हुआ होता है तो सूरज पाना नहीं होता, सिर्फ बदलियाँ हट जाए तो सूरज प्रकट हो जाता है। जैसे बीज ढका हुआ है, वृक्ष पाना नहीं होता, वृक्ष बीज में ही है, अप्रकट है, छिपा है, कल प्रकट हो जाएगा। ऐसे ही ज्ञान सिर्फ अप्रकट है, कल प्रकट हो जाएगा।